प्राची पारशर प्राब मौसम की वजह से चारधाम यात्रा को रोग दिया गया है और जो यात्री बीच में थे उन्हें सुरक्षित स्थानों पर पहुंचा दिया गया है चूकि भारी बारिश की संभावना जो है वो मौसम विभाग की तरफ से जताई गई है यानि 2013 में जिस तरीकी की तबा पहरी बारिश हो सकती है अगले दो दिनों में इसलिए तमाम एतिहाद बढ़ते जा रहे है बारिश का जो अलठ है वो जारी कर दिया गया है आपता प्रभंधन जो है वो पूरी तरीके से अलठ हो गई है और एतिहातन चारधाम यात्रा को रोक दिया गया है खराब मौसम क की च्वेतावनी के बाद केदारनात की यात्रा पर अस्थाई रूप से रोक लगा दिगए है तीरति यात्रियों को सोनफ्र्याग में रोका जा रहा है और उन्हें सुरक्षित इस्थानों पर रहने की सलहा दी जा रही है इसके अलावा कई यात्रा पड़ावों पर भी पु इन निर्देश दिये गए हैं, इसके दिक जितने भी यात्री गडानात पे थे उनके दर्शन के दर्शन वाइज्व लोग्यातरी दिये जा रहे हैं, कि तत्काल आप जो है सुन प्रयाक तक गौरीब कुल तक पहुचे इसके अतरिक्त समस्थ SDM को समस्थ Executive Engineers को अवेर कर दिया गया है और Incident Response System जो जिले में स्थापित होता है उसको भी पूरा अप कर दिया गया है तो खराब मौसम की वजह से केदारनाथ यातरा को रोका गया है स्थाई तौर पर रोका गया है चारधाम यातरा को क्यूंकि मौसम विभाग की तरफ से भारी बारिश की संभावनाएं अगले दो दिनों के लिए जताई गई हैं और ये संभावनाएं जताई गई हैं कि 2013 से भ और इस वक्त मेरे साथ मेरे तीन सहयोगी जुड़ गए हैं जो तमाम अपडेट्स हम तक पहुचाएंगे रवी केंतूरा धहरादून से हमारे साथ हैं रोहित भी हमारे साथ जुड़ गए हैं सके साथ हम दानिश खान भी रामनगर से हमारे साथ जुड़ गए हैं सबसे पहले रवी आपके पास आना चाहूंगी क्या कुछ चेतावनी दी गई है क्या कुछ संभावना आने वाले दि प्रदेश में रेड अलर्ट जो है मौसम विभाग ने जारी किया है और ऐसे में जो समिदशील जिले हैं खास तोर पर पितरागर्ड, नैनिताल, बागशोर, चमपावत और टिहरी उत्तरकाशी जिलों के बात करें तो यहां के जो अधिक उचायवाले शेत्र हैं वहाँ पर अत्यंत भारी बारिश की जितावनी मौसम विभाग ने दी है, 19 तारिक तक इसी तरीके का प्रदेश में मौसम बना रहेगा, आज से इसकी शुरुआत हुई है, सुबह से ही जहाजम बारिश पूरे प्रदेश में देखने को मिल रही है, आज 13 दुन में भी पूरी दिन बर इस वक्त में बात करों, तो बारिश जरूर ठमी है, लेकिन जो आसपास के शेत्र हैं, वहाँ पर भी अभी बारिश हो रही है, तो जो अलर्ट उत्राखन में दिया गया है, ये अलर्ट ये बताता है, क्योंकि 11 से 12 दिन अगर हम पिछले देखें, तो बिल्कुल च जारी किया है, और उसकी शुरूआत आस से हो गई है, तो ऐसे में जिस तरीके से प्रदेश में बारिश की शुरूआतन कदम है, वह उठाए जारी जारे हैं, और इस वक्त हम रोहित का भी रुक कर लेते हैं, जो रुद्र प्रयाग से हमारे साथ जुड़े हुए हैं मेरे स प्रयाग से जारी रुक गया गई है। करेंगे कि यहां पर कि जुन बोर्तांसन है यहां पर का फिर फार्थ प्रत्राथ बते हुए है चुकि यहां पर मौसंग विवाता बाद कर तक अलग जार किया गया है कि कि यहां पर हो सब्सक्राइब कर देखते हुए जो है जिला दिकारी मनुझ बेला असी जो पुलिस अबीचक है वहां यहां पर चाहिए और कहसे हैं कि चाहिनाद भाम में आर्टे जप यहां जो पहुंचे हुए कि उसक्राइब रखा गया है अब ही जिला मुझ आले में करीमां एक दो हजार जात्री हैं अब भाम भूम रहे हैं उनके उनको भी प्रताथन के और से जो पहुंचे है उनके यह उनके लिए रहने और खाने की जो परी आज़ा है जो लोग पहुंचे हैं और यह जो पड़ाओं में रिखे हुए हैं तो कह सकते हैं कि काफी पहुंचे हैं उनकों सब्सक्राइब यहां पर देखने को मिल रहा है और प्रताथन के लिए ब्यारताएं भी यहां पर कर रहा है बिलकुल रोहित और इसी तरीके की जो तैयारी है वो की गई है आप बने रहे हमारे साथ जानकारी आपसे लिंगे लेकिन आपको बताएं कि मुख्यमंत्री पुषकर सिंग धाबी ने भारी बारिश को देखते हुए मुख्य सचिव ऐसे संधू से फोन पर प्रदेश की सिती की जानकारी ली मुख्यमंत्री ने निर्देश दिये कि पुलिस, SDRF और अन्य सम्बंदित कार्मिकों को समवेदंशील स्थानों पर हाई अलर्ट रखा जाए तो देखिए मुख्यम विभाग ने रेड अलर्ट चारी किया है और इसको देखते हुए प्रदेश में तमाम तयारियों को सुनिश्चित किया जा रहा है इन तमाम बातों के बारे में जो जानकारी है वो सुनिश्चित की गई है रवी मेरे सहीयोगी लगातार पने हुए है रवी देखिए जिस तरीके से अलर्ट जारी किया गया है और जिस तरीके से तैयारियां की जा रही है मुख्यमंत्री भी कापी तंजीदा लग रहे हैं कापी गंभी लग रहे हैं यही वज़े है कि तमाम तयारियों को सुनिश्चित करवाया जा रहा है की तनाती की जाए और तमाम जिरादिकारियों को अलर्ट पर रहने के निर्देश देए गए हैं सभी जिरादिकारियों को कहा गया है कि अपने फोन 24 आर्र खुले रखें किसी भी तरीके से कोई लाप्रवाई नहों और कोई हाथसा होता है आपदा जैसी इस्तिती बनती है त इस तरीके से हमारे स्योगी रोई बता रहे थे कि जब केदाना जी जो आज श्रदालु गए थे उनको फटा फट मंदिर से वापस वेजा गया वहाँ पर आप जो आइस्ताई रोक लगा दी इसी के साथ ही अगर हम बात करें तो गंगोत्य यमनोत्री की यात्रा है उसको भ अपने रिये आप हमारे साथ लगातार आपसे जनकारी हम लेते रहेंगे अपडेट्स हम लेते रहेंगे इस बीच अपने दर्शुकों को दो तस्वीरे हम यहाँ पर दिखाना चाहेंगे क्योंकि मौसम देखिए किस तरीके से बदल रहा है रुदुर्पूर और हलदवान जो चेतावनी जारी की है कही न कहीं मौसम उस हिसाब से जो है वो बदल रहा है अब आने वाले कुछ दिन जो है वो उत्राखंड के लिहां से भारी रह सकते हैं क्योंकि भारी बारिश हो सकते हैं और सीधा रामनगर का रुप कर लेंगे मेरे सहीयोगी दानिश वहां से हमारे साथ बने हुए हैं दानिश देखिए मौसम उत्राखंड में बदल रहा है खासकर पहाड़ी इलाकों की बात करें तो वहां पर ज्यादा खत्रा आया जा रहा है रामनगर की क्या इस्तिती है? किस तरीके का मौसम देखने को मिल रहा है और क्या तयारी है प्रशासन की? कोशी नदी में जिस तरह सब पारी बढ़ता जा रहा है मेरे तीचे कोशी नदी है उसमें 2013 के वो निशान भी मौजूद है जहां पर 2013 में आफ़ आई थी तो इस नदी में अपना रोध रूप अपनाया था वहीं बात करें पुरशासन की तो मैं दिखाना चाहूंगा आप गंतविये को निश लगातार अफील की जा रही है सुरक्षित लोगों को रखा जा रहा है ताकि किसी प्रकार के कोई अनोहोनी ना हो जाए शुक्रिया आप सभी का मेरे साथ जुड़ने के लिए और तमाम जनकारी दर्चुकों को देने के लिए तो खराब मौसम की वज़ तो यात्रियों को बदरीनात धाम में ही रुकनी की सलहा दी गई है तो वहीं रिशिकेश से बदरीनात धाम जाने वाले तीर्थ यात्रियों को रास्ते में ही रुकनी की सलहा दी गई है तो देखी ये अतिहातन कदम उठाय जा रहे हैं अब यात्रियों को रोका जा रहा है क्योंकि खराब मौसम की वजह से खत्रा बना हुआ है सेले पत्रीनाध धाम जाने वाले यात्रियों को रोका जा रहा है और एकली खबर यह है कि जोशी मट में बारिश के चलते हाई अलर्ट जारी कर दिया गया है जीएम ने स्कूल बंद करने का आदेश जारी कर दिया है कल जिले के सभी स्कूल बंद रहेंगे मौसम विफाक की च्वेतावनी के बाद एतिहातन कदम अब दियम ने उठाए है बारिश की वज़े से स्कूल बंद कर दिये गए है बड़ी खबर इस वक्त के आपको बता रहे है जोशी मट में भी अलर्ट जारी कर दिया है कई जिलों के कल स्कूल बंद रहेंगे बारिश की वज़े से स्कूल बंद किये गए उत्राखन में हैवी रेंड के अलर्ट को लेकर पुलिस ने ट्वीट कर लोगों को साबधान रहने की अपील की है पुलिस ने अपने ट्वीट में लिखा है कि 19 अक्टूबर की सुभा तक प्रदेश के कई जिलों में भारी बारिश का अलर्ट जारी किया गया है चारधाम यात्रा पर आने वाले श्रधालों से अनुरोध है कि कृपया मौसम की समाने होने तक पहाडों की ओर सफर ना करे लेके खराब मौसम को देखते हुए प्रशासन ने किदारनात गंगोत्री अमनोत्री धाम की यात्रा अस्थाई रूप से रोक दिया गया है यानि चारधाम जो यात्रा है उसे रोक दिया गया है यात्रियों को सुरक्षित जगाओं पर रोका जा रहा है ताकि मौसम खराब होनी की वज़े से लोगों की मुश्किले ना बढ़े लोगों से अलग-अलग माध्यमों से अपील की जा रही है कि आप उत्राखन का रुख ना करें पहाडों का रुख ना करें जब तक मौसम सामाने नहीं हो जाता है तरके संग्राम में बात करेंगे जुआलापुर विधान सभा सीट की जिस पर फिलाल भाजपा का कबजा है यहां से भाजपा की सुरेश राठोर विधायक हैं सुरेश राठोर की चवी राजनेता के सासाथ धर्म गुरू की भी है लेकिन इस बार क्या जुनता का आशिरवाद नेता जी को मिलेगा बात इसी पर होगा हरीद्वार के जुआलापुर विधान सभा पर मौजूदा समय में भाजपा का कबजा है यहां से सुरेश राठोर विधायक है जुआलापुर विधान सभा 2012 में अस्पित्व में आई थी 2017 के चुनाओ में सुरेश राठोर भाजपा के टिकेट पर चुनाओ चीत कर विधान सभा पहुंचे थी सुरेश राठावर को लगता है कि उन्होंने अपने विधान सभाज शेत्र में विकास के काफी काम करवाए हैं इसलिए शेत्र की जनता इस बार भी उनका ही साथ देगी कि यह उनके लिए तार बार लगवाने का काम किया जिन बंचेत्र के गाउं में विकास की दरस्टी से काम ने ओर ते वहां पर हैंप लगाकर सड़के बनाने का का म हम ने किया तो इस तरह की बहुत सारा है है सुरेश राठोर की छवी राजनेता के साथ-साथ धर्मगुरू की भी वे रविदास कथाओं का आयोजन भी करते हैं 2017 के चुना में भले ही जंता ने सुरेश राठोर पर भरोसा जताया मगर इस बार सियासी समिकरन बदल चुके हैं तो वहीं विधायक का नाम बिवादों में रहने की वज़ा से इस बार उनकी जीत की रा मुश्किल हो सकती है एवीपी गंगा के लिए ज्वालापूर से रोहित सिखौला की रिपोर्ट विधायक सुरेश राठोर अपने विधान सबाक शेतर में विकास का दावा कर रहे हैं लेकिन विपक्ष उनके दावों पर सवाल उठा रहा है कि अब जालो के साथ साथ स्वास्ते की दृष्टी से सब को आगे बनाया है आज 24 गंटे मेरे बुगावाला के अंदर नहां दूर दूर तक भी कोई शिक्षा की चिकित्सा की विवस्ता नहीं थी वहां 24 गंटे एंबुलेंस रहती है और अब आपको दिखाते हैं कि क्षेत्र की जनता के बड़े मुद्दे कौन-कौन से हैं जुआलापुर विधान सभाब में मुख्यमार्ग खस्ताहाल है जिससे लोगों को आवाजाही में समस्या होती है मुद्दा ये भी है कि गंणा किसानों के गंणे के भुकतान समय पर नहीं होना जिससे शुगर मिलो पर किसानों का काफी बकाया है मुद्दा ये भी है कि विधान सभा क्षेत्र में पेजल और सजाई के लिए पाने की समस्या है वहीं जंगली जानवर पसलों को बरबाद करते हैं जिससे किसानों को काफी नुकसान होता है लेकिन इसका अभी तक कोई समाधान नहीं हो पाया है शिक्षा और स्वास सुविधाओं की कमी भी एक बड़ा मुद्धा है